सो हे गाइस, आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ Price Action की, है ना। तो Price Action के बेस पे कैसे trading किया जाता है, Price Action kya hota hai, Price Action के हिसाब से हम कैसे ट्रेड करते हैं, Price Action हमें क्या बताता है, आज मैं इस वीडियो में आपको सारा कुछ दिखाऊंगा, स्क्रीन दिखाकर आपको सारा कुछ समझाऊंगा, है ना। मेरी, मेरे सेटअप की स्क्रीन में आपको दिखाऊंगा सारा कुछ, है ना। और Price Action पे हमें क्या-क्या देखना होता है और Price Action के बेस में हम कैसे trading कर सकते हैं, इस चीज़ को आज मैं पूरा बताऊंगा आपको। तो हमें Price Action, अगर हम Price Action के बेस पे trading करते हैं, है ना, तो आप Price Action समझने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबा दें और ऑल में क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली हर एक वीडियो आपको मिल सके। और ऐसी नॉलेज मैन trading से जुड़ी वीडियो मैं बनाते रहता हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, है ना। और वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को स्किप करके बिल्कुल ना देखें, ठीक है ना। कंटिन्यू वीडियो देखें ताकि आपको पूरा समझ में आए। चलो तो मैं आपको बताता हूँ कि इस Price Action, अगर हम Price Action के बेस पर अगर हम trading करते हैं तो Price Action के बेस में हमें सबसे पहले क्या देखना होता है। Price Action के बेस में अगर हम trading कर रहे हैं ना, तो हमें सबसे पहले, सबसे पहले हमें ये देखना है भाई मार्केट में ट्रेंड क्या चल रहा है। मार्केट में ट्रेंड जो चलेगा ना, हम उस ट्रेंड को पकड़ के काम करेंगे। अब आप देखते हो मार्केट डाउन ट्रेंड में है, ठीक है ना। मार्केट ने डाउन ट्रेंड में है, मार्केट ने तीन अच्छी खासी बिग बार कैंडल बनाए रेड रेड। उसके बाद में आप मार्केट में देखे आपने कि मार्केट में पांच कैंडल बनाए ग्रीन, तो हमें ऐसा लग रहा है कि मार्केट यहाँ से ट्रेंड चेंज करेगा, पर ऐसा नहीं होता। वो मार्केट में थोड़ा सा पुल बैक लेता है, लोग प्रॉफिट बुकिंग करते हैं, है ना। Price Action खुद बोल रहे हैं कि मैं डाउन ट्रेंड में हूँ, ये खाली Price Action है। बीच में लोग Price Action के हिसाब से काम कर रहे हैं और वो Price Action के बेस पे क्या कर रहे हैं, प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं कि हमें अपना प्रॉफिट मिल चुका है, है ना। मार्केट वापस से डाउन ट्रेंड में ही रहेगा अगर वो। इसके बाद में आता है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, है ना। हमने ट्रेंड क्वाली ट्रेंड को देख लिए, ट्रेंड क्या चल रहा है, डाउन ट्रेंड। हम डाउन ट्रेंड के हिसाब से ट्रेड बनाएंगे, है ना। अप ट्रेंड में हम बिल्कुल नहीं जाएंगे। इसके बाद में आता है हमारा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। तो हमारे सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या होते हैं, मार्केट एक जोन पर है, मतलब हमने मार्केट को देखा कि आज मार्केट का सबसे ऊपर का हाई क्या है, ठीक है ना, और सबसे नीचे का हाई लो क्या है। अभी मैं आपको स्क्रीन में दिखाऊंगा, सेटअप की स्क्रीन में सारा कुछ समझाऊंगा, है ना। तो हमने क्या देखा कि मार्केट का सबसे हाई क्या है, हाई को हमने, अ, रेजिस्टेंस लगा दी, हाई में हमने रेजिस्टेंस लगा दिए, ठीक है ना, और लो में हमने सपोर्ट लगा दी। अब मार्केट इसके बीचों बीच चल रहा है, तो सपोर्ट रेजिस्टेंस पे क्या होता है, सपोर्ट रेजिस्ट-, सपोर्ट पे आता है मार्केट, नीचे जब गिरता है मार्केट सपोर्ट पे आता है, तो वहाँ से एक फिर मार्केट अप जा सकता है, यहाँ से रिजेक्शन ले सकता है मार्केट, यहाँ से अपना ट्रेंड चेंज कर सकता है, है ना। तो हमने दो चीज़ बताया, पहला ट्रेंड सपोर्ट रेजिस्टेंस, पहला ट्रेंड, दूसरा सपोर्ट रेजिस्टेंस, और तीसरा क्या होता है, तीसरा होता है इसमें कैंडल स्टिक। कैंडल स्टिक बहुत मैटर करती है मेरे भाई। कैंडल स्टिक पैटर्न अगर आपने नहीं सीखा, कैंडल स्टिक पैटर्न बहुत मैटर करता है trading में। कैंडल स्टिक अगर आपने नहीं सीखा तो आप मार्केट से एक रुपये नहीं निकाल सकते, ये मैं गारंटी देता हूँ। हम्म, कैंडल स्टिक सीखना बहुत ज़रूरी है। अगर मार्केट सपोर्ट पे आया, सपोर्ट पे आकर एक हैमर कैंडल बनती है तो यहाँ से मार्केट का, यहाँ से मार्केट का ट्रेंड चेंज हो जाएगा, मार्केट सीधे अप साइड में जा सकती है, है ना। मार्केट यहाँ से ट्रेंड ही चेंज कर सकता है। तो कैंडल स्टिक तीन प्रकार की होती है, single candle, double candle, triple candle, है ना। तो तीनों कैंडल के ऊपर मैंने वीडियो बना चुका हूँ और मेरे चैनल में डाल चुका हूँ, ठीक है ना, आप जा करके देख लेना, आई बटन पर लिंक दे दूंगा, ठीक है। उसके बाद में चौथी चीज़ होती है वो होती चार्ट पैटर्न, है ना। चार्ट पैटर्न भी तीन एपिसोड है, मैंने चार एपिसोड, चार पाँच एपिसोड में कवर करा हूँ, पांचों एपिसोड आप जा करके देख लेना। चार्ट पैटर्न के ऊपर मैंने वीडियो बना चुका हूँ। चार्ट पैटर्न बहुत मैटर करता है मार्केट में, ये बताता है चार्ट पैटर्न कि मार्केट में पैटर्न क्या चल रहा है, जो पैटर्न चलेगा हम उस हिसाब से एंटर करेंगे, उस हिसाब से हम एंट्री करके प्रॉफिट बनाएंगे, ठीक है ना। तो ये चार चीज़ें होती Price Action को समझने के लिए, और इन्हीं चार चीज़ों के ऊपर हमें Price Action को देखना होता है। मैं हर दिन लाइव में क्या कहता हूँ, मैं Price Action के बेस पे काम करता हूँ, Price Action के बेस पे काम करता हूँ। तो Price Action के बेस में सारी चीज़ें आती है, support, resistance, candle stick, chart pattern, सारा कुछ आता है। ट्रेंड कॉइल, ट्रेंड देखना, ट्रेंड क्या चल रहा है, ये सभी चीज़ें आती हैं, है ना। तो इसीलिए मैं Price Action के बेस पे काम करता हूँ। तो मैं ज़्यादा आपका टाइम ना लेकर के सीधे स्क्रीन में लेकर के चलता हूँ। चलो तो स्क्रीन में चल कर हम सारा कुछ देखते हैं, और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, है ना। और वीडियो अच्छा लगता है तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि सर वीडियो अच्छा है, भाई वीडियो अच्छा है, देखने में मज़ा आया और हमें सारा कुछ समझ में आया। चलो स्क्रीन में चलते हैं। तो Price Action, Price Action के बेस पर जब हम काम करते हैं तो हम उसमें ये देखते हैं सबसे पहले ट्रेंड, ट्रेंड क्या चल रहा है मार्केट में, हम क्या पकड़ेंगे सबसे पहले ट्रेंड। हमने सबसे पहले बात किया ट्रेंड पकड़ना हमें, तो ट्रेंड हम कैसे पकड़ते हैं ये देख सकते हो। मार्केट यहाँ पर चालू हुआ, ठीक है ना, यहाँ पर मार्केट चालू होता है, उसके बाद में मार्केट सीधे नीचे आता है, ठीक है ना। ये पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम लगा, मैं इसको पाँच मिनट के टाइम फ्रेम लगाता हूँ, आपको सही समझ में आएगा, ठीक है ना। तो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में मैंने इसको लगाया, ठीक है ना। और इसमें हमने क्या देखा कि मार्केट यहाँ से डाउन ट्रेंड में था, ठीक है ना। मार्केट यहाँ से ये डाउन ट्रेंड में है, ठीक है ना। मार्केट यहाँ से डाउन ट्रेंड पकड़ा, उसके बाद में मार्केट ने यहाँ पर रजिस्ट वो सपोर्ट पर आकर के, सपोर्ट पर आकर के कैंडल बनाया, जो एक रिजेक्शन कैंडल है ना, ये एक रिजेक्शन कैंडल है, ये कैंडल बना। उसके बाद मार्केट ने वापस से अप साइड में एक मोमेंटम दिया थोड़ा छोटा सा, है ना, एक दो ग्रीन कैंडल बनाया, दो तीन ग्रीन कैंडल बना के मार्केट ने अप साइड का मोमेंटम दिया। उसके बाद में मार्केट ने क्या करा, एक अच्छी खासी बेरिश कैंडल बनाया, अच्छी खासी एक बेरिश कैंडल बनाया और मार्केट आया सीधे नीचे। नीचे आने के बाद में मार्केट ने यहाँ पर क्या करा, मार्केट यहाँ से ब्रेकडाउन किया और यहाँ तक नीचे लो लगाया। अब यहाँ तक लो क्यों लगाया, क्योंकि मार्केट ने यहाँ पर पहले भी रिएक्ट करा है, ये देख सकते हो। मार्केट ने यहाँ तक लो लगाया, यहाँ पर मार्केट ने पहले भी सपोर्ट बनाया, यहाँ से मार्केट अप गया, यहाँ से मार्केट अप गया, है ना। तो मार्केट का क्या है, ये ये हो गया एक हमारा, यानी कि ये, ये हो गया हमारा एक रिजेक्शन लेवल। मार्केट यहाँ से वापस से फॉल करेगा, तो हमने यहाँ पर लगा दिया ये सपोर्ट, मार्केट यहाँ से वापस से ऊपर चला गया, ठीक है ना। मार्केट ने फिर वापस से पुल बैक करा, तो हम यहाँ से क्या करेंगे, एक ट्रेंड लाइन डालेंगे। हम्म, हमने ट्रेंड पहचान लिया कि मार्केट में डाउन ट्रेंड बन गया, ये यहाँ से हम एक ट्रेंड लाइन डालेंगे ऐसे, ठीक है ना, ये एक हमारी होगी ट्रेंड लाइन। तो अब हम क्या करेंगे इसमें, इसमें जब हम एंट्री बनाएंगे तो ये पुल बैक वापस से मार्केट ऊपर गया और ऊपर जाने के बाद में यहाँ पर क्या करता है मार्केट, ये इसी के, ये जो हमने ट्रेंड लाइन डाला, ये ट्रेंड लाइन हम इस कैंडल के बाद में डालेंगे। यहाँ से मार्केट ने एक रेजिस्टेंस लिया, कैसे रेजिस्टेंस लिया, ये जो सपोर्ट था इसको बना लिया मार्केट ने रेजिस्टेंस। यहाँ पर जाकर के दो रिजेक्शन कैंडल बनाए, उसके बाद मार्केट ने अच्छी खासी बिग बार कैंडल बनाया जो डाउन ट्रेंड की है, है ना, बीयरिश कैंडल बनाया अच्छी खासी। तो मार्केट यहाँ पर बीयरिश कैंडल यहाँ से ब्रेक करके और यहाँ पर लाकर कैंडल करता है क्लोज। लेकिन अगली कैंडल क्या करती है, अगली कैंडल में, इस कैंडल में जिन जिनने जो एंट्री किए थे यहाँ पर, वो लोग यहाँ से यहाँ तक का टारगेट बुक करके टारगेट रखते हैं, टारगेट रखते हैं और यहाँ से वो लोग प्रॉफिट बुकिंग करते हैं। ये दो कैंडल में, ये जो दो कैंडल आपको ग्रीन कैंडल दिख रही हैं, इनमें हो रहा है उनका प्रॉफिट बुकिंग, ठीक है ना। और उसके बाद में हम कहाँ पर एंट्री करेंगे, जैसे ही ये वाला, ये वाला जो सपोर्ट तोड़ेगा मार्केट, इसको जैसे ही तोड़ेगा हम वापस से डाउन साइड की एंट्री करेंगे। तो मार्केट ने अगली कैंडल में इस सपोर्ट को तोड़ा, इस सपोर्ट को तोड़ा मार्केट ने। अब जैसे ही इस सपोर्ट को तोड़ता है, है ना, और इसका लो ब्रेक करता है, हम यहाँ से एंटर हो जाएंगे, है, ठीक है ना। यहाँ से हम एंटर होंगे और कहाँ तक के लिए एंटर होंगे, यहाँ से हम जैसे एंट्री करेंगे, ये यहाँ से हम एंटर करेंगे, स्टॉप लॉस रखेंगे हमारा कहाँ का, ये सपोर्ट लाइन का, रेजिस्टेंस लाइन का, ठीक है ना, ये रेजिस्टेंस लाइन का हम रखेंगे सब स्टॉप लॉस। और हमारा जो टारगेट रहेगा वो कहाँ तक रहेगा, ये वाली लाइन तक। ये मैंने पहले से लगा के इसीलिए रखा हूँ क्योंकि आपको समझ में आए सही से ना। अब हमने यहाँ तक, यहाँ तक हम टारगेट क्यों रख रहे हैं, क्योंकि मार्केट ने यहाँ पर पहले भी हम जाएंगे आगे तो यहाँ पर देखो, यहाँ से मार्केट रिजेक्शन कैंडल बना के ऊपर गया, ठीक है, यहाँ से रिजेक्शन कैंडल बना के ऊपर गया, मतलब मार्केट यहाँ से इसी ट्रेंड लाइन के ये जो सपोर्ट लाइन है इसके ऊपर मार्केट अप चले जाता है, मतलब मार्केट में रिजेक्शन का काम होता है। तो हम क्या करेंगे, टारगेट हमारा जो रहेगा हम टारगेट रखेंगे इसी तक का, ठीक है ना, यहाँ तक का टारगेट रख कर काम करेंगे, ये यहाँ तक का। तो हमें यहाँ पर कितने पॉइंट मिलते हैं, चौरासी पॉइंट, है ना, 84 पॉइंट। हमने स्टॉप लॉस कितने का लिया, 15 पॉइंट का, टारगेट हमारा रहा 84 पॉइंट का, ठीक है ना। उसके बाद में मार्केट आता है सीधे नीचे, मार्केट यहाँ नीचे आता है, है ना, अगली कैंडल भी मार्केट यहाँ तक लाता है, ठीक है ना। अगर आप चाहो तो इसमें स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकते हो। अब स्टॉप लॉस ट्रेल क्या होता है वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है ना। मार्केट ने ये टारगेट करा लेकिन कैंडल अभी भी रनिंग है और कैंडल क्लोज नहीं हुई, तो हम क्या करेंगे, ये जो टारगेट हमारा इसको हम आगे ले आएंगे और हमारा जो स्टॉप लॉस है हम क्या करेंगे, इस कैंडल के हाई का स्टॉप लॉस ले आएंगे यहाँ पर, है ना, यहाँ कहीं 15 पॉइंट का स्टॉप लॉस बना लेंगे, ठीक है ना। तो हमारा स्टॉप लॉस हो गया ये। हम अगली कैंडल, ये जो कैंडल है ये कैंडल पूरी क्लोज होने तक हम प्रॉफिट बुकिंग नहीं करेंगे। ये कैंडल यहाँ पर क्लोज हुई, हमने यहाँ पर लाकर प्रॉफिट बुकिंग करे, ठीक है ना। उसके बाद मार्केट नीचे आया और नीचे उतरते ही साथ में यहाँ पर मार्केट ने वापस से रिवर्स कर दिया ट्रेंड, है ना। यहाँ से मार्केट ने रिवर्स करा ट्रेंड, तो ये रिवर्स ट्रेंड क्यों हुआ इसको भी हम देख लेते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर हम डाल लेते हैं एक सपोर्ट लाइन ये, ठीक है। अब हम थोड़ा सा टाइम फ्रेम बढ़ाते हैं इसका, है ना, 15 मिनट के टाइम फ्रेम में लाते हैं और 15 मिनट के टाइम फ्रेम में हम ये देखेंगे कि मार्केट ने यहाँ से रिजेक्शन क्यों लिया, है ना। यहाँ से जो हमने लगाया, यहाँ से मार्केट ने रिजेक्शन क्यों लिया, ये देख सकते हो, ठीक है ना। इसको कहाँ गया ये, ये मार्केट ने यहाँ से जो रिजेक्शन बनाया, यहाँ से रिजेक्शन क्यों बनाया, क्योंकि मार्केट में देखते हो आप, यहाँ से जो मार्केट ने रिजेक्शन लिया, यहाँ से रिजेक्शन क्यों लिया, मार्केट ने ये जो यहाँ पर कैंडल क्लोज किया था, पहले मार्केट को यहाँ पर क्लोज किया था, उसके बाद मार्केट सीधे गैप अप ओपन हुआ था, मतलब यहाँ पर इस जोन पर बायर्स बैठे हुए हैं, इस जोन पर बायर्स बैठे हुए जो बाय करना चाह रहे हैं, इस जोन पर बायर्स बैठे हुए और यहाँ से मार्केट को अप साइड में ले जा सकते हैं। तो हमने यही देख करके यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन डाला और मार्केट यहाँ से हुआ चेंज, ठीक है ना। अब इसको हम पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में लगाते हैं और पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में लगा के हमने क्या देखा, हमने यहाँ पर ये देखा कि कैंडल, यहाँ पर जो कैंडल बनी है, यहाँ पर जो कैंडल ने परफॉर्म किया है वो एक रिजेक्शन कैंडल बनाया, जो हमने सेकंड कैंडल स्टिक में सीखा था। मार्केट में वही कैंडल स्टिक बना है ना, चार्ट में वही कैंडल स्टिक बना, सेकंड कैंडल स्टिक का रिजेक्शन कैंडल, और यहाँ से मार्केट का सीधे हो गया ट्रेंड चेंज, है ना। मार्केट ने ट्रेंड कर दिया यहाँ से चेंज, और यहाँ से सीधे मार्केट अप ट्रेंड में पकड़ लिया, है ना। तो ये क्या हुआ हमारा, हमने ट्रेंड पकड़ा और ट्रेंड पकड़ के हमने काम किया, हमने अच्छा खासा प्रॉफिट बनाया। उसके बाद मार्केट का ट्रेंड चेंज हो गया, हमें उस ट्रेंड में जाना ही नहीं है क्योंकि हमने प्रॉफिट बना लिया। तो अब हम यहाँ पर क्या देखेंगे, ये हमारा कैंडल स्टिक हो गया, ट्रेंड हो गया, ठीक है ना, कैंडल स्टिक ट्रेंड हो गया, सपोर्ट रेजिस्टेंस जान लिया हमने कि Price Action के अंदर पर ये तीनों चीज़ आ गई। अब चौथी चीज़ क्या होती, चार्ट पैटर्न। चार्ट पैटर्न तो हम चार्ट पैटर्न के लिए पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम लेंगे और पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में अगर आप Intraday करते हो, स्कैल्पिंग करते हो, तो आपको पंद्रह मिनट फाइव मिनट के चार्ट टाइम, टाइम फ्रेम में आपको चार्ट देखना होगा, है ना। ये टाइम फ्रेम जो होते हैं ये हमें स्कैल्पिंग और Intraday के लिए काम ही आते हैं, है ना। यही दो टाइम फ्रेम हमें Intraday कराते हैं और स्कैल्पिंग कराते हैं, ठीक है ना। इसको मैं हटा देता हूँ। अब हम यहाँ पर क्या देखेंगे, हम इसको भी हटा देते हैं, ठीक है ना, इसको भी हटा देते हैं, ये, ये देखते हैं, ठीक है ना। अब मैं कैंडल की बात कर रहा था, है ना, कैंडल की बात कर रहा था, तो ये जो कैंडल हमने देखा कि मार्केट में यहाँ पर एक हैमर कैंडल बनी, है ना। अब कैंडल तो बहुत बनती हैं, है ना। कैंडल चार्ट पर जब हम देखते हैं तो चार्ट पर बहुत सारी कैंडल बनती है, हैमर भी बनती है, मार्केट के डाउन ट्रेंड में हैमर बनता है, सारा कुछ बनता है। लेकिन हमें क्या देखना है, वो जो कैंडल बन रही है वो किस जगह पर बन रही है। अगर ट्रेंड के डाउन ट्रेंड में रहे, डाउन ट्रेंड पर है मार्केट और कोई सपोर्ट रेजिस्टेंस नहीं है, बीचों बीच बन रही, वो हमारे किसी काम की नहीं है, मार्केट वहाँ से कोई ट्रेंड चेंज नहीं करेगा। तो हम क्या देखेंगे मार्केट में, ये देखेंगे कि यहाँ पर जो कैंडल बनी है, ये जो हमारा सपोर्ट है, यहाँ पर जो कैंडल बनी इसने रिजेक्शन का काम किया। मतलब ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि सपोर्ट रेजिस्टेंस पर आकर के कैंडल क्या बनती है, ये हमारा सबसे मेन मैटर करता है, ठीक है ना। ये समझ लिया। इसके बाद में हम देखेंगे पैटर्न। तो यहाँ पर हमने देखा कि मार्केट में एक पैटर्न चल रहा है, ठीक है ना, मार्केट में एक पैटर्न चल रहा है और मार्केट ने यहाँ पर लाकर क्लोज किया है।
तो हम कैसे समझ रहे हैं ये चीज़ कि यहाँ पर पैटर्न क्यों कैसे चल रहा है, है ना, मार्केट में पैटर्न चल रहा है, ये हमने कैसे समझा? Price action. Price action इसी को कहा जाता है कि भाई हमने Price Action के बेस पर एक पैटर्न बनते हुए देखा और इस पैटर्न में हमें ये समझ में आया कि मार्केट में डबल बॉटम पैटर्न बना हुआ है। अब मार्केट यहाँ पर क्लोज कर दिया, मतलब कल के लिए हम देखेंगे, एग्जाम्पल बता रहा हूँ, है ना, ये लेवल क्लियर नहीं समझना, एक बात बता रहा हूँ, मतलब हम कल के लिए क्या देखेंगे, मार्केट इसके ऊपर में या फिर यहाँ कहीं ओपन हो सकता है या फिर यहाँ कहीं ओपन हो सकता है। ये हमने कैसे देखा भाई, हमने पैटर्न बताया कि मैं डबल टॉप पैटर्न बन चुका, डबल बॉटम बन चुका हूँ, अब यहाँ से मेरा ट्रेंड हो जाएगा चेंज, है ना। तो इस चीज़ से हमने देखा। तो Price Action हमें यही सभी चीज़ें समझना रहता मेरे भाई। और अगर आप Price Action के बेस पे trading करते हो तो Price Action आपको अच्छा खासा रिटर्न देता है और अच्छा खासा प्रॉफिट कराता है, है ना। मानता हूँ मैं कि स्टॉप लॉस होते हैं, सबके स्टॉप लॉस सेट होते हैं, सबका स्टॉप लॉस जाता है, लेकिन स्टॉप लॉस हमारा मिनिमाइज होता है, है ना। स्टॉप लॉस हमारा मिनिमाइज होता है, दस पंद्रह पॉइंट का स्टॉप लॉस रहता है और सौ पॉइंट पचास पॉइंट का टारगेट रहता है, ठीक है ना। तो ये था हमारा Price Action. तो आज हमने इस वीडियो में Price Action भी समझा, ठीक है ना, Price Action के बेस पे हम कैसे काम करते हैं, है ना। तो इस वीडियो को बहुत अच्छे से देखना और वीडियो अगर समझ में आता है तो आप एक बार मेरे से कमेंट, मेरे में कमेंट कर देना कि भाई मेरे को वीडियो समझ में आ गया, कि वीडियो में थोड़ा सा और अच्छे से बताते तो और अच्छे समझ में आता, जो भी चीज़ें हैं आप सारा कुछ मुझे कमेंट करके बता देना, है ना। बाकी मिलते हैं आने वाली दूसरी वीडियो में, है ना। और अगर चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मेरी आने वाले हर एक वीडियो आपको मिल सके। और ऐसे मैं trading से जुड़ी हुई वीडियो आपको देते रहता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, है ना। चलो मिलते हैं आने वाली दूसरी वीडियो में, जब तक के लिए जय जय श्री राम।